हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग बहुत ही अच्छे हैं। आज की इस वीडियो में आपको मैं लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन देने जाऊंगा जो 25 जून 2020 को Supreme Court ने इंफॉर्मेशन दी है regarding the class 10th and class 12 CBSE board student and class 10 ICSE and class 12 ISC board student. तो विदाउट वेस्टिंग फर्दर टाइम चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सीधा वेबसाइट पे लेके चलते हैं। Press Trust of India PTI, it is an official website जहाँ पे जो भी गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल न्यूज़ेस होती हैं वो सबसे पहले यहीं पे अपडेट होती है। PTI में 25 जून को हमें एक इन्फॉर्मेशन मिली है। इस इंफॉर्मेशन में बोला है कि class 10th and class 12th of CBSE and ICSE board ISC board जो है वो कैंसिल हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने हमें ये इंफॉर्मेशन यहाँ पे प्रोवाइड करी गई है। मगर इसमें और हमें कुछ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड ये भी करी गई है कि क्लास 12th of CBSE student उनको ऑप्शन दिया गया है जो एग्ज़ाम वो कोविड-19 की सिचुएशन की वजह से नहीं दे पाए थे वो एग्ज़ाम दे सकते हैं, या फिर इंटरनल असेसमेंट जो उनने लास्ट 3 पेपर जो इंटरनल असेसमेंट के लिए दिए थे उसके बेसिस पे भी उनके मार्क्स अवार्ड कर दिए जाएंगे। मतलब स्टूडेंट के पास ऑप्शन दिया गया है, मगर ये जो री एग्जामिनेशन वाला जो ऑप्शन है ना ही वो क्लास 10th of CBSE, ना ही ICSE board class 10, ना ही ISC board class 12th, ये री एग्जाम का ऑप्शन उनके लिए प्रोवाइड नहीं दिया गया है। इसी के साथ साथ CBSE ने एक और इन्फॉर्मेशन ये प्रोवाइड करी है कि ये जो री एग्ज़ाम होगा वो तब होगा जब सिचुएशन कंड्यूसिव होगी। इसके बिहाफ में सुप्रीम कोर्ट ने ये एक और इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी है और ये क्वेश्चन पूछा है कि ये डिसाइड कौन करेगा। तो डिसीजन कौन करेगा, ये स्टेट डिसाइड करेगा या फिर सेंट्रल अथॉरिटी डिसाइड करेगी कि ये जो री एग्जामिनेशन है फॉर क्लास 12th CBSE वो कौन करेगा। तो इसी बात को ध्यान रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने CBSE से पूछा है कि वो कैसे एग्ज़ाम कंडक्ट कराएंगे एंड स्टूडेंट्स को इंफॉर्मेशन वो प्रोवाइड करें कि कब रिजल्ट डिक्लेयर होगा और इंटरनल असेसमेंट का क्राइटेरिया क्या होगा। So that's all from today's video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं, सब्सक्राइब करें। क्रिप्टॉन ट्यूटोरियल एक चैनल है जहां पे हम लोग JEE main and NEET से related conceptual video on a regular basis डालते हैं। So for more conceptual video keep watching Krypton Tutorials. Thank you.